सेफ और करीना चौथी बार माबाप बनने वाले हैं ये तो सभी जानते हैं और ये भी सभी जानते हैं कि करीना कपुर खान की ये सेकेंड डिलीवरी मार्च और फैब के महीने में होगी फैब मार्च की महीने में जिनकी डिलीवरी होने वाली हैं उनको लेकर भाईया ये चार पाँच महीने पहले ही छे महीने पहले ही क्यों आखिर इस तरह की बात हो रही है कि करीना दूसरे बच्चे की मा बनेंगी तो उनके घर में बेती आने वाली है उनके घर में उनकी दूसरी बेटी होगी यानि कि तैमूर के बाद तैमूर को भईया करने वा कहने वाली वो तैमूर अलिखान पटोदी की छोटी बहना होगी ये बैंगलूर के एक जोतीश ने कहा है जी हाँ जोतीश गणना और उनके चेहरे को पढ़ने के बाद भषवारी करने वाले उस शक्स का दावा है की करीना कपूर खान एक बेटी को स्वागत करेंगी जी हाँ ये बात सुनकर हैरानी तो हर किसी को हुई यहां तक की लोग चौक भी गए होंगे जानकर की कैसे ये सच हो सकता है बेटी को लेकर ये खबर ही बहुत जादा चौक आने वाली थी और ऐसे में हम आपको बताना चाहेंगे की बेटी को जन देंगी करीना कपूर खान ये कहने वाले बैंगलूरू के उस गुरू का नाम एक पंडित का नाम बताया जा रहा है जगनात गुरू जी जिन्होंने भईश्वारी की है खेर पैरेंट करीना कपूर तो अल्रीदी है तैमूर के अलावा सैफ के एक बेटी है सारा जो कि अमरिता सिंह और सैफ के शादी के बाद हुई और सारा इबराहम देवच्चे पहले से हैं जिसके बाद करीना दूस्वी पत्नी सैफ की बने तो तैमूर का जन्म हुआ सालो बार अब सैफ करीना तैमूर के बाद घर में नन्ही बेटी का स्वागत होगा करिना की बेटी का जन्म होगा ये बात तो लोगों को हैरान कर रही है वैसे आपको बता दे प्रेग्निंसी के दोरान खुब पराठे खाओ खुब घी खाओ, खुब दूद पियो ये करिना कपूर खान का कहना था वो कहती है कि ये सब हुआ है और वो जानती है कि उन्हें बॉल्लीग में इस सब चीजों की खाने पिने के जरूरत अच्छे खान पान की अपने बच्चे के लिए वो खान पान में कोई भी कमीन नहीं रखती थी इसी कारण से आज तैमूर इतने क्यूट इतने मासूम है कि बॉल्लीवूर के सबसे बड़े किट स्टार वो बन चुके हैं और उनकी पॉपुलाइटी का आप चानते ही हैं अंदाजा लगा ही सकते हैं कि पूरे इंडिया ही नहीं आल ओवर वल्ड में भी तैमूर क्यूट क्यूट लिटिल किट स्टार के बीच चर्चा में रहते हैं ऐसे रनवीर कपूर की बात करें तो उनकी तरह भी दिखते हैं तैमूर वही रनधीर ने करीना की पिता ने कहा था पहले ही कि दो बच्चों ते होने ही चाहिए करीना की ताकि तैमूर को खेलने में कंपने मिले उसके सेबलींग की नेक्ष नाइने जूम से रपते गरी पुट।